आज हम लोग जानेंगे कहानी की परिभाषा। भारत के विद्वानों ने कहानी की क्या क्या परिभाषा दी है तथा पाश्चात्य के विद्वानों ने कहानी की क्या क्या परिभाषा दी है, उसके बारे में आज पूरी विस्तार से जानेंगे। तो शुरू करते हैं कहानी की परिभाषा सबसे पहले प्रेमचंद के अनुसार। कहानी गप एक रचना है जिसमें जीवन के किसी एक अंक या किसी एक मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का उद्देश्य होता है। उसके चरित्र, उसकी शैली, उसकी कथा विन्यास सब उसी भाव को पुष्ट करती है। यह थे प्रेमचंद द्वारा कहानी की परिभाषा। दूसरा है जयशंकर प्रसाद का। सौंदर्य की एक झलक का चित्रण करना और उसके द्वारा रस की सृष्टि करना ही कहानी का उद्देश्य है। सौंदर्य की एक झलक का चित्रण करना और उसके द्वारा रस की सृष्टि करना ही कहानी का उद्देश्य है। ये कहानी की परिभाषा जयशंकर प्रसाद ने दिया है। तीसरा में है राय कृष्ण दास। कहानी मनोरंजन के साथ साथ किसी न किसी सत्य का उद्घाटन करती है तथा आख्यायिका में सौंदर्य की एक झलक का रस है। आख्यायिका कहानी की ही पर्यायवाची शब्द है। चौथा में है श्याम सुंदर दास। आख्यायिका एक निश्चित लक्ष्य या प्रभाव को लेकर नाटकीय आख्यान है। पचवा में है जैनेन्द्र कुमार। जैनेन्द्र कुमार ने कहानी तो एक भूख है जो निरंतर समाधान पाने की कोशिश करती है। कहानी जो भूख है और निरंतर वह समाधान पाने की कोशिश में रहती है। हमारे अपने सवाल होते हैं, शंकाएं होती है, चिंताएं होती है और हम उनका और हम उनका समाधान खोजने का, पाने का सतत प्रयास या प्रयत्न करते रहते हैं। हमारे प्रयोग होते रहते हैं, उदाहरण और मिसालों का खोज होती रहती है। कहानी उस खोज का प्रयत्न का एक उदाहरण है। ये परिभाषा था जैनेन्द्र कुमार की, यानी कहानी एक भूख है जो निरंतर समाधान पाने की कोशिश में रहती है। हमारे अपने सवाल होते हैं, शंकाएं होती हैं, चिंताएं होती है और उनका उत्तर समाधान खोजने का, पाने का सतत प्रयत्न करती रहती है। हमारे प्रयोग होते रहते हैं, उदाहरण और मिसालों की खोज होती रहती है। कहानी उस खोज के प्रयत्न का एक उदाहरण है। यह जैनेन्द्र द्वारा परिभाषा है। छठा में है अज्ञेय। अज्ञेय ने कहानी की क्या परिभाषा दी? कहानी जीवन की प्रतिच्छा है और जीवन स्वयं एक अधूरी कहानी है, एक शिक्षा है जो उम्र पर मिलती है और समाप्त नहीं होती।
उम्र पर मिलती है और समाप्त नहीं होती है। अब बात करते हैं हम लोग पाश्चात्य काव्य शास्त्रीय यानी पाश्चात्य लेखक के बारे में जो कहानी की परिभाषा किस प्रकार से दिए हैं। तो सबसे पहले है H G Wells. A short story is a fiction that can be read in a hour. एक लघु कथा को हम एक घंटा में पढ़ सकते हैं, यानी एक कहानी को हम एक घंटा में पढ़ सकते हैं। दूसरा है एडलर एलन पो का कहना है कि ये short story is the narrative unearthed to be read in a signal single sitting, write a make a impress on the reader, excluding all that do not have for what the impressions complete the final it is self. तीसरा में है सर हक पालो ने अपनी परिभाषा इस प्रकार दी है। सर हक वालपोलन ने अपनी परिभाषा इस प्रकार दी है। A short poetry should be a story record of thing full of inference, accidents, surfeit movement, unexpected development, reading through suspense to a climate climate and a satisfying denouement. चौथा में है एडसन। एडसन का परिभाषा है लघुकथा में केवल एक ही मूल भाव रहती है। पांचवा में है एलरी। एलरी सक्रियता पर जोर देते हुए लिखते हैं, कहानी घुड़दौड़ के समान है जिसमें आरंभ और अंत का विशेष महत्व होता है। जैसे घोड़ा दौड़ में शुरू और अंत का विशेष महत्व होता है, वैसा ही कहानी में भी आरंभ और अंत का विशेष महत्व होता है उसके परिभाषा के अनुसार। उसके बाद हम लोग जानते हैं छठा में है सर एल्ब्राइट। आधुनिक कहानी का लक्ष्य केवल वास्तविक अथवा तर्कपूर्ण कर्म के द्वारा जीवन की यथाघटित घटनाओं में पुनरावृत्ति नहीं है, वरन जीवन में एक छोटी अंश का स्पष्ट और कलापूर्ण चित्रण करना है, जिससे से पूर्व निर्धारण घटना हृदयस्पर्शी बन सके और घटनाएँ पारंपरिक संबंध और वातावरण की एकता को प्रकट करें। सतवा है इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटेनिका। अंत में स्वतंत्रता साहित्यिक विधा के रूप में कहानी का वर्णन करते हुए साहित्यिक विधा है कहानी का वर्णन करते हुए उससे अधिक और क्या कहा जा सकता है कि वह संक्षेप, अत्यधिक संगठित तथा पूर्ण रूप में है, कथा पूर्ण रूप में है। ये थे कहानी की परिभाषा, जिसमें हम लोग कहानी में छः पाश्चात्य सात पाश्चात्य काव्य के विद्वानों द्वारा दिया गया परिभाषा लिए हैं। सता छः भारतीय विद्वानों ने कहानी की परिभाषा दिया है, उसके बारे में हम लोग जाने हैं। जैसे कि प्रेमचंद क्या दिया है, प्रसाद क्या, सब भी विद्वान अपने अपने ढंग से कहानी की परिभाषा अलग अलग दिए हैं, उसके बारे में हम लोग इसमें जाने हैं।